आगरा में हृदय रोगियों की संख्या बढ़ते देखते हुए एसपी हॉस्पिटल में हृदय मरीज को राहत दिलाने के लिए कैथ लैब मशीन का शुभारंभ किया है। हर रविवार को मात्र तीन हजार रुपए में जरूरतमंद मरीजों की एंजियोग्राफी की जाएगी।
देश में लगातार खान पान और लाइफ स्टाइल बदलने की वजह से कई तरह के रोग सामने आ रही है। इनमें से एक सबसे बड़ी बीमारी दिल की बीमारी निकल कर आ रही है। इसका इलाज बहुत ही महंगा होता है। सरकारी क्षेत्र में आगरा में इसके लिए कोई भी इलाज की सुविधा नहीं है। साथ ही निजी अस्पतालों में इसका इलाज बहुत ही महंगी दरों पर किया जाता है।
यहाँ पे आसपास में कोई कैथ लैब था नहीं और हम लोग अफोर्डेबल प्राइसिंग पे मतलब पेशेंट्स के अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से प्लान करना चाहते थे, इसलिए हम लोगों को लगा कि ये कैथ लैब की ज़रूरत है जो नियर बाई में है भी नहीं और कुछ कैथ लैब है भी तो उनकी अफोर्डेबिलिटी मतलब पेशेंट्स पब्लिक के बियॉन्ड है, इसलिए हम लोग यहाँ पे कैथ लैब का अभी इनॉग्रेशन कर रहे हैं।
मरीजों की परेशानी को देखते हुए मारुति स्टेट स्थित एसपी हॉस्पिटल में हृदय के रोगियों के लिए कैथ लैब मशीन का शुभारंभ किया गया है, जिसमें आगरा के जाने माने हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर नीरज कुमार अस्पताल में आए मरीजों का इलाज करेंगे।
कि उन्होंने ओपनिंग करी, उन्होंने इतना मेरे समय दिया और इतना बहुमूल्य समय में से निकाल के इतना काम हमें दे पा रहे हैं। और इन्हीं के अंडर में कैथ लैब लग रही है और आगरा के टॉप वन डॉक्टर्स हैं डॉक्टर नीरज कुमार। मैं नहीं समझता इससे अच्छा कोई डॉक्टर आगरा के अंदर होगा जो अच्छी तरीके से सस्ते रेटों में अच्छा तरीके से काम कर सके।
मरीजों को बेहतर सुविधा के साथ एंजियोग्राफी की भी सुविधा एसपी हॉस्पिटल में शुरू की गई है। हर रविवार को 10 ऐसे मरीजों की एंजियोग्राफी तीन हजार रुपए में की जाएगी, जिससे मरीजों को काफी आराम मिलेगा। साथ ही हृदय के रोगियों को दूसरे जिले और अन्य राज्यों में इलाज के लिए नहीं जाना पड़ेगा।
आज हम लोगों ने कैथ लैब का इनॉग्रेशन किया है जो डॉक्टर नीरज कुमार के अंडर में पूरा चलेगा और यहाँ पे सारी सुविधाएं होंगी, एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी, पेसमेकर, इस हार्ट के रिलेटेड सारी सुविधाएं हमारे यहाँ उपलब्ध रहेंगी।
कार्यक्रम के उद्घाटन के समय doctor Neeraj Kumar, SP hospital के डायरेक्टर मयंक शर्मा, अनूप शर्मा और एसपी हॉस्पिटल के समस्त चिकित्सक मौजूद रहे। SEA NEWS के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।